तो साथ हम बात करेंगे derivative of derivative of trigonometric functions. Derivative से क्या मुराद है, हम देखेंगे जी कि sinx की जो कर्व बनती है उसकी अगर हमने स्लोप फाइंड आउट करनी है, यानी उसको डिफरेंशिएट करना हो with respect to x, which देखें y actually एक फंक्शन है, y is equal to sin x, ये एक Trigonometric Function है। क्या है? एक Trigonometric Function है जिसमें x जो है वो इनपुट है, x में आप x is an angle, x in angle let's say in radians, तो x के वैल्यूज इंसर्ट करते जाते हैं तो आपकी y की वैल्यूज निकलती जाती हैं, ठीक है, y की वैल्यूज हमारे पास आती जाएंगी, ठीक है। अब इसके ऊपर इससे एक ग्राफ बनेगा। अब हम देखेंगे कि उस ग्राफ की डिफरेंट पॉइंट्स पे स्लोप की जनरल फॉर्म फाइंड आउट करने का फॉर्मूला क्या है। उसको हम, इसका मतलब है जब हम इस, इस गिवन फंक्शन से, इस गिवन Trigonometric Function से एक अनदर फंक्शन डिराइव करें, डिराइव करेंगे जो कि फंक्शन होगा इसकी, इस फंक्शन की किसी भी पॉइंट पे स्लोप फाइंड आउट करने का general formula, that is called derivative of trigonometric function of sine x या साइन का ट्रिग्नोमेट्रिक, साइन का डेरिवेटिव। इसी तरह आपको पता है ट्रिग्नोमेट्रिक जो है साइन एक रेशियो, इसी तरह इसके अलावा और रेशियोज भी हैं, ठीक है। मतलब हमारे पास जो है वो कॉस है, ठीक है, कोसाइन है, हमारे पास you know cosine x की फाइंड आउट करेंगे हम, टेंजेंट एक्स की देखेंगे, ठीक है, टेंजेंट एक्स की देखेंगे, फिर इनके रिवर्स सीकेंट एक्स की देखेंगे, कोसीकेंट एक्स की देखेंगे, ठीक है, और इसी तरह से कोटेंजेंट की देखेंगे, कोटेंजेंट एक्स की देखेंगे। हम जस्ट इसकी कॉन्सेप्चुअली स्टडी करेंगे, बाकी हम जस्ट डिराइव कर लेंगे, ठीक है। अब लेट से हम इसको स्टडी करते हैं और हमारे पास जो है वो एक ग्राफ ऑलरेडी मौजूद है, this is a sine curve. ये हमारे पास क्या कहलाती है? ये हमारे पास कहलाती है साइन कर्व। आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, मैं थोड़ा सा इसको ड्रैग डाउन करूंगा, ठीक है, चलें यहाँ पे, ठीक है। अभी लेट से हमारे पास ये कर्व कैसे आई है, फॉर एग्जांपल ये कर्व मैंने कैसे ड्रॉ किया, आपने, मैंने आपको बताया कि x जो है वो एंगल है, x की वैल्यूज इंसर्ट करते जाते हैं, आपके पास y की वैल्यूज आती जाती हैं। अब let's say this height is one, ठीक है, और ये जो हाइट है ये माइनस वन है, ठीक है, this is zero, this is zero, ये x axis है, ये y axis है, ठीक है। अब यहाँ पे मैं एक यूनिट सर्कल ड्रॉ करता हूँ, चले यहाँ से मैंने एक, यहाँ पे मैं एक और यूनिट सर्कल ड्रॉ करता हूँ। अब यूनिट सर्कल बेसिकली एक ऐसा सर्कल है, एक ऐसा सर्कल है जिसका रेडियस कितना होता है, जिसका रेडियस होगा वन, ठीक है। लेट से अगर आप इसको इससे ज्वाइन कर दें, इसको इससे कर दें, इसको इससे कर दें, इसको इससे कर दें, बल्कि यहाँ पे थोड़ा सा बेहतर करते हैं, इसको इससे कर दें और इसको इससे कर दें, तो ये एक ही यूनिट सर्कल है। ये हमारे पास क्या है, एक यूनिट सर्कल है, इसके रेडियस कितने हैं, वन। इसका मतलब है अगर जब आपका एक्स यानी एंगल दोनों आर्म्स यहाँ पे लाई कर रहे होंगे, ठीक है, तो ये पॉइंट कितना होगा, एक्स वन होगा because radius one है और वाई तो जीरो है, तो ये हो जाएगा वन जीरो। अब since sine is the function of y, sine जो है वो फंक्शन ऑफ ऑर्डिनेट है, किसका है, ऑर्डिनेट का। अब ऑर्डिनेट क्या होता है, जो आपका ऑर्डर पेयर होता है, इसमें जो फर्स्ट होता है वो एब्सिसा कहलाता है, सेकंड ऑर्डिनेट। सब ऑर्डिनेट जीरो, इसका मतलब है साइन जीरो पे क्या होगा, जीरो। मीन जब आप साइन जीरो पुट करेंगे तो y कितना होगा, जीरो। तो इसका मतलब है ये ऑर्डर पे बनेगा जीरो जीरो। अब साइन को आप पाई बाई टू कर दें, फॉर एग्जांपल इसके half, because this is pi, this is pi by two. Mean के अगर आप एक कंप्लीट रोटे, मतलब वन बाई फोर्थ रोटेशन लेते हैं एंटी क्लॉकवाइज और आप यहाँ पे आते हैं this angle is 90 degree. अब यहाँ पे देखें आपका x zero हो गया because Y axis पे x zero और y maximum है, इसका मतलब ये पॉइंट हो जाएगा जीरो वन। इसका मतलब है जब जीरो पाई बाई टू होगा तो ये y कितना हो जाएगा, आप देख सकते हैं यहाँ पे this is one, ठीक है, दिस इज वन। इसी तरह से जब आप दोबारा से जीरो पे आएंगे, ठीक है, यानी आप मीन 180 पे आएंगे, मीन पाई पे जाएंगे, डिग्रीज में 180 रेडियन में पाई, तो जब आप पाई पे आएंगे तो पाई पे जाके आपका साइन कितना हो जाएगा, जीरो, अगेन जीरो। इसी तरह जब आप 270 पे आएंगे तो अदर वे में अगर आप यहाँ पे देखें तो this is, ये आपका बनता है 270, ये बनता है आपके पास एंगल 270। जब आप 270 पे आ गए तो आप अगर आप 270 यहाँ पे पुट करते हैं तो y, y कितना है आप देख लें, डाउन साइड में कितना होता है माइनस में, इसका मतलब है यहाँ पे ऑर्डर पे कितना होगा जीरो माइनस वन, ठीक है, यहाँ पे कितना था अगेन माइनस वन जीरो, ठीक है, माइनस वन, मैं इसको राइट साइड पे लिखता हूँ, नजर भी आई है, ठीक है, माइनस वन जीरो, वो बेसिकली इस पॉइंट की बात की जा रही है, ठीक है। इसी तरह से आ, इसका मतलब जब आपका जो एंगल है वो पाई हुआ तो जो है वो जीरो हो गया, और जब आपका एंगल 270 हुआ, ठीक है, 270 हुआ तो आपके पास वो कितना आ गया माइनस वन, आप देख सकते हैं यहाँ पे, ठीक है, माइनस वन एंड वन। सो ये जो आपके पास ग्राफ आ रहा है, ठीक है, ये तो आपके पास इस साइन फंक्शन ग्राफ है। हमने फाइंड आउट करना है डेरिवेटिव। अब डेरिवेटिव क्या होगा, डेरिवेटिव देखें, हमने बात की थी slope, this is a slope now, ये क्या है slope, sine curve, this is called sine curve. अब साइन कर्व की अगर आपने लेट सपोज डिफरेंट पॉइंट पे स्लोप फाइंड आउट करनी है तो कैसे करेंगे, अगर मैं व्हाइट कलर यूज करूं तो इस पॉइंट पे स्लोप होगी ये, अगर आप देखें तो, ठीक है, ये स्लोप है। स्लोप क्या होती है, एक टेंजेंट लाइन होती है जो कि जब आप ड्रॉ करते हैं उस पर्टिकुलर पॉइंट पे तो वो बेसिकली कहलाती है स्लोप। अगर आप इस पॉइंट पे देखें तो स्लोप इसकी फॉर एग्जांपल चले व्हाइट कलर के अंदर हम कर रहे थे, इस पॉइंट पे इसकी स्लोप ये है वन, ठीक है, इस पॉइंट पे स्लोप देखते हैं वो है ये, ठीक है, इस पॉइंट पे स्लोप देखते हैं वैसे है, इस पॉइंट पे देखते हैं वैसे, तो ये डिफरेंट स्लोप है। स्लोप का मतलब क्या है कि अगर आप x के अंदर जब चेंज लेके आते हैं वन यूनिट तो y के अंदर कितना चेंज आता है, x के अंदर वन यूनिट y के अंदर कितना चेंज लेके आता है, ठीक है। So this is called slope, ये आपके पास कहलाती है स्लोप। अब अगर लेट से, लेट से अगर मैं यहाँ पे आ, एक डेरिवेटिव, ये फंक्शन याद रहे, this function is of f of x is equal to sin x, यानी y is equal to sin x का ये फंक्शन है, ठीक है, इस, उसका ग्राफ है sin x का। अब हम ड्रॉ करेंगे डेरिवेटिव का। डेरिवेटिव, डेरिवेटिव के लिए हम स्लोप को प्लॉट करेंगे। लेट से जब आपकी, जब आपका x axis zero है तो स्लोप आपकी कितनी है वन, because यहाँ पे देखें 45 डिग्री ऑलमोस्ट बन रहा है, तो 45 डिग्री नहीं, अगर आप x में वन यूनिट चेंज लेके आएंगे तो y में कितनी चेंज आएगी वन, तो one over one, this is called slope. Change in y with respect to change in x, तो स्लोप कितनी होगी वन। इसका मतलब है जब x zero होगा तो y कितना होगा वन, जब x zero होगा तो y होगा वन। यहाँ पे मैं एक और x axis draw कर रहा हूँ, ठीक है। ये हमारे पास एक और एक्स एक्सिस है, सॉरी यहाँ पे अगर आप यहाँ पे देखें ये हमारे पास एक और एक्स एक्सिस है, ठीक है। अब यहाँ पे मैं जो है कर्व प्लॉट करूंगा स्लोप्स की, स्लोप से पॉइंट जो मिल रहे हैं। मीन जब यहाँ पे याद रखिए this is one here, this is one और ये है आपके पास माइनस वन, नेगेटिव वन। इसका मतलब है जब आपके पास स्लोप जो है वो आई मीन जब आपके पास एक्स वैल्यू जीरो होगी, यानी एक्स जीरो होगा, थीटा जीरो होगा, एंगल जीरो होगा, स्लोप कितनी होगी वन। इसका मतलब जीरो एंगल पे वन है स्लोप, यानी एक्स जीरो वाई वन, ठीक है। एक पॉइंट ये आ गया। इसका मतलब है जब आपके पास ये देखें यहाँ पे स्लोप कितनी है, बिकॉज यहाँ पे जो एनी लाइन, एनी लाइन जो कि पैरेलल टू एक्स एक्सिस होती है उसकी स्लोप कितनी होती है जीरो, या ऑलरेडी पढ़ के आ चुके हैं। बिकॉज यहाँ पे देखें एक्स के चेंज होने से वाई में कोई चेंज नहीं आ रहा, जब एक्स के चेंज होने से वाई में चेंज नहीं आएगा इसका मतलब है स्लोप क्या होगी, जीरो होगी। इसका मतलब ये हुआ कि आपके पास पॉइंट पाई बाय टू पे नाइन्टी डिग्री पर स्लोप जीरो है, ठीक है। फिर उसके बाद अगर आप देखें पाई पे चले जाएं, ठीक है, पाई पे जब आप जाते हैं तो आप देख सकते हैं कि स्लोप यहाँ पे क्या है, नेगेटिव, यानी एक्स वाई डिक्रीज हो रहा है, एक्स इंक्रीज होने से वाई डिक्रीज हो रहा है। सो डेल्टा वाई अप्रोक्सीमेटली क्या आ जाएगा, नेगेटिव में आ जाएगा। तो जब ये नेगेटिव में आएगा तो इसका मतलब है यहाँ पे स्लोप आपकी कितनी है, वन, यानी एक्स में अगर वन यूनिट इंक्रीज किया जाए तो वाई में वन यूनिट डिक्रीज होता है, वाई में वन यूनिट डिक्रीज होता है। So this is basically a slope, ठीक है। यहाँ पे देखें, ठीक है, ये इस तरह से आपके पास बन रही है स्लोप। इसका मतलब है यहाँ पे जब आपका जो एंगल है पाई होगा तो आपके पास आ, ये कितना हो जाएगा, माइनस वन, ठीक है, यानी स्लोप आपकी कितनी हो जाएगी, माइनस वन। इसी तरह से जब स्लो जब आपके पास आ, वो पहुंचेगा टू सेवेंटी के ऊपर तो स्लोप आपकी हो जाएगी जीरो। अगर आप इसी तरह से टू पाई के ऊपर स्लोप आपकी जो है वो चली जाएगी यहाँ पे। अब अगर आप इस पॉइंट को ज्वाइन करें, इन पॉइंट्स को ज्वाइन करें, ठीक है, ये आप देख सकते हैं, ठीक है, और इसी तरह से ये देख सकते हैं और इसी तरह से ये देख सकते हैं, ठीक है। अब अगर आप यहाँ पे देखें, अब अगर आप यहाँ पे देखें तो हमें समझ आती है कि जहां जहां पे, जहां जहां पे x जीरो है वहां वहां पे अगर आप यहाँ पे देखें, ठीक है, जहां जहां पे जो साइन गिवन साइन फंक्शन था उसका जहां पे x जीरो है वहां पे y मैक्सिमम है, जहां पे y जीरो है वहां पे x मैक्सिमम है, जहां पे x मैक्सिमम वहां पे y जीरो है। यानी यहाँ पे देखें इस साइन फंक्शन यानी y f of x is equal to sine x के कर्व के अंदर आप देखें जब आपका साइन पाई बाय टू था x कितना था वन, यहाँ पे साइन जब पाई बाय टू हुआ x जो x कितना हो गया, आई मीन y कितना हो गया जीरो। सो अगर आप ये देखें कि साइन की साइन की साइन कर्व की जब हमने स्लोप्स के पॉइंट प्लॉट किए और उनको जब ज्वाइन किया तो हमारे पास एक अनदर कर्व बनी। अब ये कर्व अगर आप देखें तो ये कर्व किसकी है, ये कर्व तो कॉस की है। ये कर्व किसकी है, ये तो अप्रोच करिए cosx को, ये अप्रोच करिए और cosx को। इसका मतलब है जब आप साइन फंक्शन का डिफरेंस डिफ, इसकी डिफरेंशिएशन करेंगे तो क्या आएगी, कोसाइन एक्स आएगी। क्या आएगी? कोसाइन एक्स आएगी। इसका मतलब ये हुआ कि मैं लिख दूंगा derivative of derivative of sin x is equal to is equal to cosine of x, cosine of x, ठीक है, कोसाइन ऑफ एक्स। इसका मतलब जो आपने फंक्शन डिराइव किया वो एक कोसाइन फंक्शन है। अब नेक्स्ट हम देखेंगे साइन और बाकी रिमेनिंग रेशियोज की किस तरह से डेरिवेटिव फाइंड आउट किए जाते हैं।